शरीर को स्वस्त मजबूत बनाय रखने और उसके बेहतर कामकाज के लिए जिस तरह प्रोटीन, कैल्शियम या आयरन जैसे पोशक तत्मों की जरूरत होती है ठीक उसी तरह बिटमिन B12 की भी सक्त जरूरत होती है इस बिटमिन की कमी से शरीर कमजोरी और बेजान बन सकता है या शरीर के सभी कोशिकाओं के लिए आवश्यक है विटमिन B12 एक पाने में घुलनशील विटमिन है जो कुछ खाद्य पदार्थों में मौजूद होता है या लालरक्त कोशिकाओं और डियने के निर्मान के लिए जरूरी होती है या मस्तिश और तंत्रिका कोशिकाओं के कारे और विकास में भी एक महत्वड भूमिका निभाता है जोदा वर्ष और उस्यादिक उम्र के पुरिशों और महिलाओं को रोजाना 2.4 मैक्रोग्राम यानि MCG विटमिन B12 की चरूरत होती है गरबावस्ता और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को रोजाना क्रमशा 2.6 MCG और 2.8 MCG की चरूरत होती है डॉक्टर ने पताया कि सबसे गंबेर बात ये है कि विटमिन B12 की कमी से दिमाग पर असर पड़ता है 20-40 की उम्र के लोगों को भोलने की समस्या यानि मेमोरी लॉस होना जैसे इशूज हो सकती है अगर आपको ऐसे लक्षन महसूस होती है तो आपको तुरंद टेस्ट कराना चाहिए डॉक्टर की अनुसार विटमिन B12 की कमी होने पर आपको तुरंद अपनी डायट में बदलाओ करना चाहिए कुछ खादे पदार्थों में इसकी अच्छाई मात्रा पाई जाती है आप अपने डायट में किसी भी कीमत पर अंडा, म इट, फिश और मश्रूम जैसे खादे पदार्थों को शामिलना करें।